नमस्कार भाईयो आप स्क्रिन पर जिन को देख रहे हैं वो है इस समय के दिल्ली के मुख्य मंतरी श्री अरविंद गेजरीवाल और पूरे हिंदुस्तान में इस समय अरविंद गेजरीवाल और इनकी पार्टी सिर्फ एक बात के लिए फेमस हो चुकी है जो है ब्रस्टाच और बेहिमानी पे जब इनके खिलाफ कोई आवाज उठाता है तो वो उसको पूरी तरह से दबा देते हैं चाहे वो अपनी पार्टी का हो चाहे बाहर का हर इनसान को ये बीजेपी और आरएसस का एजेंट बताते हैं इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जज़ों तक को नहीं चोड़ा जब बात आई अपने उपर तो इन्होंने दिल्ली में विदान सभा का स्पेशल सेशन बुला लिया सभी को उम्मीद थी के अरविंद केजरिवाल अपने चुप्पी तोड़कर अपने ब्रस्टाचार पर कुछ तो बोलेंगे जो उनी की पार्टी के कपिल मिश्राने इनके उपर संगीन आरोप लगाए हैं लेकिन कुछ नहीं बोले पूरी पार्टी पूरी आप पार्टी सिर्फ और सिर्फ एक ऐसे विशेय पे लग गई जिसको किसी भी तना से ठीक नहीं देखा जा सकता अरविंद केजरिवाल जी ने विपक्ष के नेता श्री विजेंदर कुमार गुपता जी को सदन से भारन करवा दिया क्योंकि वो ब्रस्टा चार पर बात करना चाते थे और अरविंद केजरिवाल जी ब्रस्टा चार पर बात नहीं करना चाते थे उसके बाद जो सदन में हुआ वो बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक घटना थी अरविंद केजरिवाल जी की पार्टी के विधायक शी शौरब भारद्वाज ने नजाने कहां से एक EVM जैसी मशीन को लाके उसका डेमोस्ट्रेशन सदन में दिया उन्होंने वताया कि किस तरह से वोटिंग में गड़बड की जाती है और इस EVM मशीन में कुछ कोट डाल दे जाते हैं जिससे कि ये EVM मशीन जिसको चाहें उसी को वोट देती है आप पार्टी वालों को तो पता नहीं लेकिन मेरे को ये बात कहीं से भी ठीक नहीं लगी क्योंकि पहली बात ये इलेक्शन कमिशन की मशीन नहीं थी ये भार से लाई हुई मशीन थी और सौरप भारदवा जी अपने आपको एक इंजिनियर बताते हैं इंजिनियर बताते हुए वो ये कहते हैं कि मुझ जैसे साधरन इंजिनियर को इस मशीन को हैक करने में 10 से 15 दिन लगे मैं तो यह मानता हूँ कि सौरभ भारद्वाज जी फिर तो इंजिनियर ही नहीं है क्योंकि इस तरह से बाठ से लाइव ही मशीन को तो अगर इंजिनियर चाहे तो वो कुछ घंटों में ही हैक कर देगा क्योंकि यह इलेक्शन कमिशन की तो मशीन थी ही नहीं इस वीडियो में जो भी आप देख रहे हैं इसमें सौरभ भारद्वाज जी बता रहे हैं कि किस तरह से मशीन के साथ छेड़ चाड़ करके गड़बड़ी की जाती है वोटिंग में कि कुछ कोट डाल दीजिए कोट डालने के बाद जो सारी वोट हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक पार्टी इस वीडियो के अकॉर्डिंग बी जेपी को ही जाती है लेकिन सौरभ भारदवाज जी एक बात को भूल गए शायद कि अभी हाल ही में MCD के चुनाव उए थे उन चुनावों के बाद जब मैं निजों पे देख रहा था तो आप पार्टी के कुछ प्रवक्ताओं का कहना ये था कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जहां हम जीते हैं वहां बड़े मारजन से जीते हैं इस बात पर गौर करना के जहां हम जीते हैं वहां हम बड़े मारजन से जीते हैं और बहुत सी सीटे ऐसी हैं जहां हम क्लोज मारजन से जीते हैं हम नंबर 2 की partty थे, और हम बहुत ही ज्यादा close margin से जीते हैं, अब मेरे को एक बात ये समझ नहीं आती, कि जब ये कहते हैं कि हम close margin से जीते हैं तो तक्कर काटे कीती, अगर BJP ने tempering कराई होती तो BJP one side जीतीOU। किसी और का नाम और निशान नहींदरे ता ? अब अगर बीजेपी टैम्परिंग कराती है तो वो गोगा में क्यों नहीं जीती वो मनीपूर में क्यों नहीं जीती वो पंजाब में क्यों नहीं जीती वो सिर्फ उत्राखंड और यूपी में ही क्यों जीती इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि वहाँ पे सरकार से लोग परिशान थे उनके पास बीजेपी के लावा और कोई भी विकल्प नहीं था इसलिए बीजेपी, यूपी और उत्राखंड में जीती, परचंड बहूमत के साथ जीती आप पार्टी वाले इवियम पे निशाना साथ के अपने भ्रस्टाचार को छुपाना चाते हैं जो ये करने में बिल्कुल भी सफल नहीं हुए क्योंकि जनता समझदार है अब मैं आपको एक बात बताता हूँ कि आप पार्टी वालों ने EVM पे निशाना तो साद लिया मगर यह यह भूल गए कि जिस EVM पे जिस ELECTION कमिशन पे इन्होंने निशाना सादा है जिस मशीन पे इन्होंने निशाना सादा है उनके भी सत्तर में से सरसर जो विधायक हैं वो इसी वोर्टिंग मशीन इसी ELECTION कमिशन के दौरा किये गए ELECTIONों से जीत के आए है अगर यह EVM को गलत बताते हैं तो इनको सबसे पहले अपने सरसर विधायकों को जो अब 65 रहे गए हैं अपने 65 विधायकों को बोल देना चाहिए कि सब सभी हम त्याग पत्र दे रहे हैं उसके बाद EVM पे निशाना साद है अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ एकसल शीट के द्वारा कि हमारे मित्र सिरिश औरफ भारदवाजनी जी ने बताया कि वोटिंग होती है मैंने माना सुबह आठ बज़े से लेके शाम के छे बज़े तक वोटिंग होती है 55,000 वोटर हैं 5 पार्टियां है जो अभी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं उसमें मैंने सभी पार्टियों को एक एक हजार वोट दिये हैं जो टोटल मिलाके 11 घंटे के होते हैं अब इन 11 घंटे में अगर सबसे पहले मैं आपको देखूं जो आप स्क्रीन पे वाइट कलर में देख रहे हैं आपको हर गंटे में 1000 वोट मिले हैं जिससे कि उनका टोटल 11,000 हो गया है इसी तरहें बीजेपी को भी 11,000 वोट मिले हैं कॉंग्रिस को भी 11,000 वोट मिले हैं सपा को भी 11,000 वोट मिले हैं और बसपा को भी 11,000 वोट ही मिले हैं इसमें आप देखेंगे ये सिर्फ एक उधारन के तौर पे मैंने लिया है कि 55,000 वोटों को अगर मैंने सब में बाट दिया एक एक हजार वोट हर गंटे के साफ़ से तो ये बनता है अब सौरफ भारद्वाज जी ये कहते हैं कि भी टैंपरिंग हो जाती है मैंने माना टैंपरिंग हो जाती है ग्यारा बजे तो आठ बजे से लेके दस बजे तक सभी पार्टियों को हजार हजार वोट मिले ग्यारा बजे से टैंपरिंग हो गई जो टैंपरिंग हुई है उसके अकॉर्डिंग अब जितनी भी बाकी की चार पार्टियां थे उन सभी के वोट बीजेपी को ही पड़ेंगे तो ग्यारा बजे के बाद किसी भी पार्टि को एक भी वोट नहीं पड़ेगा और बीजेपी को पांच-पांच हजार वोट हर घंटे पड़ेंगे अगर बीजेपी को हर गंटे पांच-पांच हजार वोट पड़ते हैं तो एंड में बीजेपी का वोट हो जाएंगे 43 हजार वोट जबकि बाकी सभी पार्टियों के वोट रह जाएंगे 33 हजार वोट यहां पर 40 हजार वोटो का मारजन आ गया जो के आम आदमी पार्टी के नेता खुद कहते हैं कि हम क्लोज मारजन से हारे अगर ऐसा ही था तो इन्हें बहुत बड़े मारजन से हारना चाहिए था बाकी सभी पार्टियों की जमानत भी जब्त हो जानी चाहिए थी क्योंकि कभी भी किसी भी कारे करता को यह पता नहीं होता है कि जादा भीड किस समय आएगी भीड का कोई भी अनुमान नहीं लगा सकता है और ऐसा नहीं होता है कि भीड आती है तो शुरू के घंटों में आपके समर्थ ठकाएंगे वो सिर्फ आपको ही वोट देंगे या कॉंग्रिस को देंगे या सपा को देंगे सब अपना अपना व्यू लेके आते हैं सो अब अपने अपनी वोट डालते हैं यह कहना बिल्कुल गलत है कि एवियम मशीन के साथ छेड़ चाड़ की जाती है मैं तो यह कहूँगा कि छेड़ चाड़ मशीन के साथ नहीं छेड़ चाड़ आप पार्टी के विधायकों के दिमाग के थुरू की जाती है वो एक मशीन को चोर बजार से खरीद के लाते हैं और उसका डेमो दिखाते हैं विधान सभा में और पूरे देश को गुमरा करते हैं जो एक बहुत ही शर्मनाक हरकत है आप पार्टी के दोरा इसको साहा नहीं जा सकता मेरा सभी शुरुताओं से हाद जोड़ के निवेदन है कि आप पार्टी के नेताओं को दिखाया जाए कि लोगों की क्या ताकत होती है क्योंकि आप पार्टी के नेताओं ने कल विधान सबा में लोक तंतर की हत्या की है और उन्होंने ये दिखाया है कि वोटर यानि की हम हमने जिनको चुना है वो बेइमानी से चुना है मेरा सभी से निवेदन है कि अब आप पार्टी वालों का समय आ गया है कि उनको कुछ दिखाया जाए कि वोटर जो होता है वो हमेशा सही करता है और सही का साथ देता है अगर दिल्ली विधान सबा में आम आदमी पार्टी को सरसर सीटे जिता के भेजा था तो वो भी लोगों नहीं भेजा था और अब प्रचंड बहूमत के साथ अगर आम आदमी किसी को जिताता है तो वो भी उसकी अपनी मर्जी होती है अब फैसला आपके हाथ है कि आप आम आदमी पार्टी के इस बेत्तु के ब्यान को सही माने या अपना थोड़ा सा दिमाग लगाए कि ये जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं नमस्कार जैहिंद भारत माता की जै